जो कुछ भी तुम्हारे लिए अर्थपूर्ण हो रहा है, आंतरिक आग्रह, आवेग, भावनाएँ, विचार, कामनाएँ, वासनाएँ, स्वयं को उनसे पराया मानो और उनको स्वयं से। मत कह दो मेरा मन ऐसा कर रहा है, कह दो मन ऐसा कर रहा है, मन का काम है। मत कहो मेरी इच्छा उठ रही है, तुम्हारी इच्छा नहीं है। तुम कहाँ इच्छा के स्वामी हो, तुम कह रहे हो तुम्हारी इच्छा है। इच्छा इतनी छोटी चीज़ है, तुम्हारी इच्छा कैसे हो सकती है? इच्छा अगर तुम्हारी हो गई, तुम इच्छा जितने ही छोटे हो जाओगे। एक दूरी बनाओ। हम्म? वो दूरी स्वयं से बहुत ज़रूरी है। दूसरों से दूरी रखते हो तो कोविड से बचते हो, खुद से दूरी रखते हो तो अहंकार से बचते हो। समझ में आ रही बात? और खुद के ज़्यादा संपर्क में रहने से, स्वयं से लिप्त रहने से जो संक्रमण होता है, वो किसी भी जीवाणु कीटाणु से मिले संक्रमण से कहीं ज़्यादा घातक। जब इन्फेक्शन लगता है वायरस का, तो इतना तो कह पाते हो ना कि वायरस मुझे लग गया और वायरस एक बाहरी चीज़ है जो मुझे लग गई है, और दवाई लेते हो उस बाहरी चीज़ को मारने की। जब अहंकार का इन्फेक्शन लगता है, संक्रमण लगता है, तो ये नहीं कहते हो कि कोई बाहरी चीज़ आकर के लग गई है, कहते हो ये तो मैं ही हूँ, ये तो मैं ही हूँ। जबकि जिसको मैं बोल रहे हो तुम हो नहीं। कभी ऐसा बोलते हो कि मैं कोविड हूँ? तो नहीं बोलते ना। तुम कहते हो हमेशा ये कोविड दूसरी चीज़ है, मुझे आकर के लग गई, गलत हो गया, कोविड को हटा देना है। वायरस बाहरी चीज़ है, बाहर से आके मुझे लग गई, मुझे उसको हटा देना है। पर दुनिया भर के प्रभाव तुम पर बाहर से आकर लग जाते हैं, तब ये नहीं कह पाते हो कि मुझे कोई बाहरी चीज़ लग गई। तुम पर प्रभाव लगते हैं, तुम प्रभावित हो जाते हो, तुम प्रभावित हो गए। अब तुम पर जो प्रभाव है वो तुम्हारी पहचान बन गया। तुम प्रभाव के अनुसार ही सोचोगे, चलोगे, विचार करोगे, योजना करोगे।
बात समझ रहे हो? अब ऐसी कोई संभावना नहीं रह जाती है कि तुम ये भेद कर सको कि मैं कौन हूँ और दूसरा कौन है। वो जो दूसरा है वही मैं बन जाता है। वो जो दूसरा है, जो पराया है, वो जब मैं बन जाता है, तब आवश्यक हो जाता है कि तुम इस नकली मैं से पराये हो जाओ। जब पराया आकर के बन गया है मैं तो तुम इस नकली मैं से हो जाओ पराये। दुनिया भर के सांप तुम्हारे घर में आकर के रहना शुरू कर दें। दुनिया भर के सांप तुम्हारे घर में आकर रहना शुरू कर दें तो तुम्हारे लिए बेहतर यही है ना कि तुम अपने घर से पराये हो जाओ। बात समझ में आ रही है? क्योंकि वो कहने को तुम्हारा घर है, वो तुम्हारा है कहाँ? वो सांपों का है, उस घर में रहोगे, मारे जाओगे। अहंकार ऐसी ही चीज है। तुम्हें लगता है कि वो मैं है, वो मैं नहीं है, उसमें सब परायों का कब्जा है। उस पर तुम्हारे शरीर का कब्जा है, तुम्हारी शिक्षा का कब्जा है, तुमने जो पढ़ाई लिखाई करी, तुमने जो टीवी में, मीडिया में सुन लिया, तुम्हें जो घर वालों से सीख मिल गई, तुमने इधर उधर से जो उड़ती हुई बातें सुन ली, माहौल से तुमने जो कुछ सोख लिया, हम्म, ये सब दुनिया भर के सांप हैं जो तुम्हारे घर में घुस आए हैं। इनके साथ रहोगे तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, कष्ट, मौत। क्योंकि ये सब मैं बन गए हैं, इसीलिए तुम कह दो मैं मैं नहीं। समझ रहे बात को? वो सब जो मैं नहीं है वो क्या बन गए? मैं। तो तुम कह दो अगर ये मैं है तो मैं मैं नहीं, फिर तुम ही मैं हो लो, मैं मैं नहीं, तुम दूर हो जाओ। इसे कहते हैं पराया होना, इसीलिए परम आत्मा। दूर हो जाओ। जो कुछ भी तुम्हें अपने बारे में लगता हो, जितना भी तुम अपने बारे में जानते हो, इस एक व्यक्ति से दूरी बना लो जिसको तुम कहते हो मैं। हम्म, वो कोई और है, मैं नहीं हूँ। उसकी शक्ल परिचित है, नाम जाना पहचाना है, पुराना सा ऐसा लगता है ऐसे कोई रिश्ता है उससे, पर वो मैं हूँ नहीं। घर होगा शायद हमारा, पर उस घर के बाशिंदे अब बिल्कुल कोई और हैं। न जाने किन लोगों ने कब्जा कर लिया उस घर पे। मुझे दूर ही रहना तो भाई उनसे।
तुम्हारे घर में डकैत घुसाएँ बंदूकें लेकर के। हम्म? तो तुम बैठे रहोगे कि मेरा घर है, मेरा घर है, या घर छोड़ के दूर भागोगे? समझ में आ रही? खुद को बचाना हो तो दूर हो जाओ। तुम्हारे विचार तुम्हारे नहीं हैं, तुम्हारा कुछ भी तुम्हारा नहीं है। जैसा और जितना तुम अपने आप को जानते हो, तुम हो ही नहीं। तो क्या हम कोई अस्तित्व ही नहीं रखते? नहीं, उस अर्थ में बिल्कुल नहीं जिस अर्थ में तुमने आज तक अपने आप को जाना है। मैं इतना ही कहूँगा, जितना अपने आप को जाना है वो तो सब नकली ही है। तो क्या हमारे बारे में कुछ भी असली नहीं? नकली को छोड़ दो, क्या पता उत्तर मिल जाए, क्या पता उत्तर की जरूरत शेष ना रहे। कोई सांत्वना नहीं देना चाहूँगा ये कह करके कि पुराना नकली घर छोड़ दो या घर में सांप या डकैत घुसाएँ तो छोड़ दो तो कोई असली घर मिल जाएगा, कोई बढ़िया ठिकाना मिल जाएगा। इस तरह का मैं कोई लालच या कोई सांत्वना नहीं देना चाहता। बस इतना कहूँगा, जो नकली है उसको छोड़ दो, क्या पता उसको छोड़ के पता चले कि घर की ज़रूरत ही नहीं है। क्या पता पता उसको छोड़ के पता चले कि जहाँ भी हो अपने घर में ही हो, चार दीवारी व्यर्थ है। समझ में आ रही है बात? इंसान में इंसान में यही अंतर होता है। एक इंसान जो अपना गुलाम होता है, दूसरा इंसान जो अपने से ज़रा दूर होता है। कितनी दूरी, कितनी निरंतरता के साथ रख पा रहे हो स्वयं से, इसी से सब तय हो जाना है। शरीर यंत्रवत है, उसके संचालक तुम नहीं हो। विचार शरीर की जमीन पर उगा हुआ घास फूस जैसा है। न जमीन तुम्हारी है, न वो घास फूस तुम्हारा है।
ऐसे ही खाली ज़मीन पड़ी हो, कुछ ना कुछ तो उस पर उग ही आता है ना, विचार और भावनाएँ ऐसे ही हैं। पराई ज़मीन पर जो कुछ उगा है वो तुम्हारा कैसे हो गया, ये बता दो। जब शरीर की ज़मीन ही पराई है तो इस ज़मीन पर जितनी भी शाक तरकारी उठती है, पेड़ पौधे पैदा होते हैं, वो तुम्हारे कैसे हो गए, बताओ ज़रा। समझ में आ रही है बात?
आचार्य जी प्रणाम। प्रश्न है, मैं से पराये होने में मैं ही मैं से पराये होने का खेल खेल सकता है, इससे सावधान कैसे रहें?
जो कुछ भी मैं के साथ जुड़ा हो, चाहे वो मैं को छोड़ने के बाद जुड़ा है, मैं को छोड़ने से पहले जुड़ा है, जो कुछ भी जुड़ा हो उससे पराये होते रहो। ये प्रक्रिया आजन्म चलानी है। हम्म, साहब ने कहा ना, देह धरे का दंड है, ये देह धरने का दंड है। आजन्म तुम्हें स्वयं के विरुद्ध ही दौड़ लगानी पड़ेगी। मनुष्य पैदा होने का दंड ये मिलता है कि तुम्हें अपनी ही छाया के खिलाफ दौड़ लगानी पड़ती है लगातार। ये दौड़ तुम जीत नहीं सकते। बस इतना हो सकता है कि दौड़ते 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 मिट जाओ तुम, खर्च हो जाओ तुम, घिस जाओ तुम, जीत नहीं सकते इस दौड़ को। तो दौड़ने का उद्देश्य ये नहीं है कि एक दिन अपनी छाया को हरा दोगे दौड़ में, वो नहीं होने का है। तुम्हारे अस्तित्व के साथ अहम वैसे ही जुड़ा रहना है जैसे शरीर के साथ छाया। ये तो तुम सपने में भी ख्याल करना मत कि एक दिन ऐसा आएगा कि तुम रहोगे और अहम नहीं रहेगा। ये वैसी सी बात है कि तुम कहोगे शरीर रहेगा और छाया नहीं रहेगी, ऐसा नहीं होने का। तो फिर मैं क्यों कह रहा हूं कि दौड़ना है, फिर भी छाया को दौड़ में हरा देना है। छाया को दौड़ में ऐसे नहीं हराना है कि एक दिन ऐसा आएगा कि तुम आगे निकल जाओगे, छाया पीछे छूट जाएगी। दौड़ना है ताकि ताकि खर्च हो जाओ, खत्म हो जाओ, गल जाओ, मिट जाओ दौड़ दौड़ के।
हम्म? तो ये जिस बात की आपने आशंका व्यक्त की है, उसको आप एक आशंका या संभावना मत मानिए, उसको एक निश्चितता मानिए। वो तयशुदा बात है। क्या कि मैं एक चीज को छोड़ेगा तो दूसरी चीज को पकड़ लेगा। तो आपको कहीं भी कोई विश्राम नहीं मिलना है कि साहब अब तो हमारा हो गया। इसीलिए तो मैं ये एनलाइटनमेंट वगैरह को लेकर के थोड़ा कुपित रहता हूं, क्योंकि वहां भाव ही यही रहता है कि हम तो अपनी छाया को पीछे छोड़ आए। या तो ये कह दो कि तुम बचे नहीं, या ये कह दो कि अभी छाया साथ लेकर चल रहे हो। ऐसा नहीं हो सकता कि तुम तो हो, छाया नहीं है। हर जीवित व्यक्ति को अपनी आखिरी सांस तक सतर्क रहना होगा, स्वयं को मिटाने के ही अभियान में जुटे रहना होगा। और इतना और समझ लो, ये जो खुद को मिटाने वाली बात है ये भी कभी आखिरी नहीं होनी। ऐसा हो सकता है कि मिट जाओ और पुनः पैदा हो जाओ, वापस आ जाओ। भीतर से अहंकार गया है, पर अहंकार जिस जमीन पर पैदा होता है वो तो अभी शेष है ना। पौधे को तुमने जड़ से उखाड़ दिया, कौन सा पौधा? अहंकार का पौधा तुमने जड़ से उखाड़ दिया, पर जिस जमीन पर वो पौधा पैदा होता है वो जमीन तो भी शेष है ना। वो जमीन क्या है? शरीर। जिस दिन तक शरीर है उस दिन तक पूरी संभावना है कि अहम वापस भी आ सकता है। हो सकता है कि तुमने उसको आमूल उखाड़ दिया हो, जड़ से उखाड़ दिया हो, लेकिन वापस वो फिर लौट सकता है। इसलिए ये साधना तो उम्र भर की है। कभी भी बहुत सुनिश्चित होकर के विश्राम में मत बैठ जाना कि अब तो हमारा काम समाप्त हुआ, हमें तो अध्यात्म की आखिरी मंजिल मिल गई ना। हम्म? तुम्हारे पंछी को आकाशों के पार आकाशों में उड़ान भरते रहनी है, भरती रहनी है, भरते रहनी। एक आकाश के बाद दूसरा है, फिर तीसरा है, फिर चौथा है, फिर पांचवा है।
तो जब कोई आखिरी मुक्ति है ही नहीं तो मुक्ति का प्रयत्न ही क्यों किया जाए? क्योंकि कुछ तो करना है, कुछ तो करना है, तो यही करो। ये सर्वोच्च काम है, इसलिए करो। मुक्ति मुक्ति के प्रयत्न के परिणाम में नहीं है, मुक्ति मुक्ति के प्रयत्न में है, परिणाम स्वरूप नहीं मिलेगी मुक्ति। तुम मुक्ति के पुजारी हो गए, इसी में मुक्ति है। किससे मुक्ति है? घटिया काम से मुक्ति है। तुम और कोई घटिया काम करते उससे मुक्ति मिल गई ना। अब तुम सर्वोच्च काम कर रहे हो, सर्वोच्च काम क्या है? मुक्ति का उपक्रम, यही मुक्ति है। तो मुक्ति कोई आखिरी अवस्था नहीं है कि ये देखिए साहब ये मुक्त हो गए हैं, वो मुक्त होकर के बैठे हुए हैं कि इनको तो आखिरी अवस्था मिल गई है, फाइनल स्टेट मिल गई है ना। मुक्ति कोई आखिरी अवस्था नहीं है, मुक्ति एक सतत प्रक्रिया है। समझ में आ रही है बात? और चूँकि वो एक प्रक्रिया है इसीलिए कभी भी बाधित भी हो सकती है, कोई भी बहाव कभी भी टूट भी सकता है। प्रक्रियाएँ बहाव जैसी होती हैं। समझ में आ रही है बात ये साफ साफ? मुक्ति का प्रयत्न करते रहना है, इसलिए नहीं कि मुक्ति कोई हलवाई की दुकान की जलेबी जैसी है कि प्रयत्न करते रहोगे करते रहोगे तो एक दिन वहाँ पहुँच जाओगे और जलेबी उठाओगे और खा लोगे। मुक्ति ऐसी कोई चीज़ नहीं है। बात सीधी सी ये है कि अब जन्म लिया है तो जो भी है पचास साठ अस्सी साल जीना तो है ही, तो कोई घटिया काम क्यों करे? घटिया काम से मुक्ति ही मुक्ति है। कुछ ऊँचा करेंगे। हम्म? उच्चतम लक्ष्य के लिए कर्म करना, यही निष्काम कर्म है। यही श्री कृष्ण की पूरी सीख है, इसी में मुक्ति है। जीव हो तुम, शरीरधारी, देही हो, देही को मुक्ति भी बंधनों के मध्य ही मिलेगी। मुक्ति इसमें नहीं है कि एक दिन तुमने सारे बंधन तोड़ डाले, मुक्ति इसमें होगी कि बंधन होंगे अपनी जगह, हमें देखो, हमारे शौर्य को देखो, हमारी गरिमा को देखो, हमारे प्रताप को देखो। जीवन का एक क्षण भी ऐसा नहीं रहा जब हमने बंधन स्वीकार कर लिए, हम निरंतर संघर्षरत रहे। ये मुक्ति है, बंधनों के मध्य मुक्ति है। हमने बंधन माने नहीं, मुक्ति कहाँ है अब? हमने बंधन जब माने ही नहीं तो बंधक कौन, बताओ मुझे।
मन के हारे हार, मन के जीते जीत। अब बात समझ में आ रही है इसका क्या मतलब है? मैंने बंधन माने ही नहीं। ऐसा नहीं कि बंधन थे नहीं, बंधन है, इसका प्रमाण क्या? यही तो बंधन है, ये तो है। ये तो जिस दिन तक होम नहीं हो जाओगे, राख नहीं हो जाओगे, उस दिन तक है। तो बंधन तो है। हम इन बंधनों के बीच में मुक्त है, बंधन कट नहीं गए, पर जीवन हमारा लगातार समर्पित रहा। जो उच्चतम हम कर सकते हैं इन बंधनों के मध्य, वो करने में ये मुक्ति है। बंधनों के बीच भी जो अधिकतम और उच्चतम करा जा सकता है, हम वही करते रहे, ये मुक्ति है। मुक्ति इसमें नहीं है कि एक दिन हम शरीर से फुर्र से चिड़िया की तरह बाहर उड़ गए और इधर उधर जा करके देख रहे हैं, ऐसा है वैसा है, हम तो जीवात्मा हो गए हैं, लल्ला। ये सब परी कथाएं, ये बाल कथाएं हैं, ये छोटे बच्चों को बहलाने के काम आती हैं, ये वयस्कों के लिए नहीं है। आ रही बात समझ में कुछ?